कि हखलो नूश्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है गवर्मेंट सरकारी वैकेंची के यूट्व चैनल पे जैसा कि दोस्तों हम आप सभी के लिए नई-नई और सारी जानकारी दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं यह रासतान कर द निकाली गई यह पशार्थ योजना जिसके अंदर दोस्तों उर्गनगानुजाइस करेख निकाली गई यह लогवी लिए भरतियां दोस्तों जिस बढलती यह 141 eno 설 None plans इस योजना के अंदर क्या eligibility मांगी है क्या क्या आपसे मांगा है जिससे आप इस बस सार्थी मतलब हस्तान रोडवेज में कर पाएं apply और जान पाएं और विजानकारी तो वीडियों बने रहीएगा दोस्तो देख सकते हैं यहां पर जो age limit मांगी गई है दोस्तो वह मांगी है सकते हैं यहां पर आपका more than यहां पर आपके हजार किलोमेटर इन मंत में होने चाहिए दस हजार किलोमेटर तब जाकि आपकी सेलरी इतनी रहेगी दोस्तों धोड़ा condition based है यह योजना दोस्तों पर लाइब दायक है application fee की बात करें तो देख सकते हैं यहां पर application fee A की अब बात करें application education की तो दोस्तों education यहां देख सकते हैं आपसे 10th class pass out मांगा गया है दोस्तों ओके वह आपकी complete होनी चाहिए तब ही आप यहां पर हो पाएंगे eligible दूसरा देखते हैं यहां पर applicant applying having a present valid operator license and bandage तो दोस्तों यहां पर आपके पास valid license होना चाहिए आपके पास और दोस्तों और यहां पर retired driver and conductors भी कर सकते हैं जो पुराने हैं वह भी कर सकते हैं apply दोस्तों अब बात करें bus driver task जो आपके अंदर इसके कारें होने वाले हैं क्या कि आपको ध्यान रखने हैं जैसे कि देख सकते हैं आपका यहां पर to make passengers sit in the bus and issue ticket after collecting fare तो दोस्तों आपको ticket जब भी लेना पहले आपको अपना ticket देने के बाद आपका अपना जो ticket का किराया रहेगा वो देना ही लेना है हर एक बैठे वे passenger के साथ and deposit the revenue received from ticket in warehouse office और फिर आपको यह सारा का सारा जो revenue होने व जितने भी हमारे वहां पे passenger रहेंगे उनसे वह आपको collect करके वेराउस officer में जाके office में जाके जमा कर देना है और यह ऐसे यहां पर डेर सारी आपर टास्क बताये हुए हैं जिसके अंदर आपको अपनी dress code के साथ जाना रहेगा जो आपके वर्दी दी जाएगी आपके उस वर्दी के उपर आपकी जो name plate होती है वो लगाना जरूरी है दोस्तों आपकी uniform के उपर ना भूलिएगा अब बात करें यहां पर how much तो यहां पर आपको कितनी चुटी यां मिलने वाली है वैसे आपको देख सकते हैं यहां पर week की चार चुटी मिलने वाली है मन्त के अदर मंत के अंदर चार छोटियां मिलेगी दोस्तों जिसके अंदर अगर आप पाँच छोटियां लेते हैं बिना कोई नोटिस दीए तो आपका यहां पे वो चार दिन समयंत पांस्तिन का भी अबाउंट कट जाएगा दोस्तों याद रखिएगा दोस्तों और जिसके अंदर आपकी GST और लग कि कटने वाला है दोस्तों ध्यान रखिएगा सारी चीजों का एंड मैक्सिमम लीव यहां पर आपको मैक्सिमम लीव दस दिनों तक की ही दी जाएगी बाइदा चीफ मिनिस्टरों के अंदर से होगे दोस्तो ध्यान रखिएगा और आपकी छुट्टियों का अमाउंट आपको नहीं मिलेगा दोस्तों जितनी आप छुट्टियां लेंगे उनका कोई अमाउंट आपको मिलने वाला नहीं है अब बात करें कैसे अप्लाई करना है तो दोस्तों आपको पहले हमारी ऑफिश साही जानकारिया फिल कर देनी है उसके बाद एक जो हमने पहले शुरू में बताया था अप्लिकेशन फी केंदर नॉन जुडिशियल स्टैम आपको 500 रुपे वाली लगा लेनी है ओके दोस्तों और सारे डॉक्यमेंट्स आपको सारे डॉक्यमेंट्स फॉर्म के साथ अटे तो यह देख सकते हैं फ्यारा सा नॉटिफिकेशन जो निकाला गया है दोस्तों इस नॉटिफिकेशन के अंदर सारी जानकारी है जो हमने बताई है इस नॉटिफिकेशन को भी डाउलोड करने के लिए आप हमारी ओफिचियल वेबसाइट www.sarkharivacancy.com पर जाके सारी जानक करीदार वीडियो के साथ जब तक के लिए घन्यवाद दोस्तों